जब अपना भाव छूट जाता है, तब सिर्फ आत्मभाव ही रहता है, ब्रह्म भाव ही रहता है। अपना भाव यानी अहंकार से भरा भरा, मन से भरा भरा, विचारों से भरा भरा, भावनाओं से भरा भरा। अपना भाव यानी काम, क्रोध, लोभ, मोह, मान, ईर्ष्या, इससे भरा भरा भाव। आपने देखा होगा कि एक छः महीने का जो बच्चा है, वो लेटा है, हंसता है, हाथ पैर उछालता है। उस बच्चे की आँखों में देखा है कभी? क्या वहाँ अहंकार दिखाई देता है? क्या वहाँ काम, क्रोध, लोभ, मोह दिखाई देता है? तो देखो, उसकी आँखें कितनी विस्मयता से भरी है, वो कितना ताज़ा ताज़ा खिला खिला है, उसका संपूर्ण अस्तित्व कैसे आनंद से भरा है। तो आपको भी जो है फिर से उस बच्चे जैसे हो जाना है। अभी जो आपके भीतर अहंकार है, मन है, वो कहाँ से आया है? वो समाज, शिक्षा, घटनाएँ, गलत धार्मिक मान्यताएँ, अज्ञानवश अनुभव, ये सब कुछ वहीं से आया है। उसे हटाते जाओ, होश पूर्वक हटाते जाओ। नहीं हटता है ऐसा बोलना ही नहीं है। अगर आप चाहोगे तो हटेगा। अगर आपको उसे रखने में सूक्ष्म रस आता है तो वो नहीं हटेगा। तो जब ये अपना भाव हटेगा, अहम भाव हटेगा, तब आप एकदम वो छः महीने के बच्चे जैसे हो जाएँगे। तो जब आप होश पूर्वक उस छः महीने के बच्चे जैसे निर्दोष, निर्दंभ, निष्कपट और सहज हो जाओगे तो आप आत्मभाव से भर जाओगे। आप उस आत्मभाव में स्थित हो जाओगे। आप उस ब्रह्म भाव में स्थित हो जाओगे।
फिर वो ब्रह्म भाव में आपको ऐसा लगेगा कि जो भी सामने है उसे नमस्कार करें। सब कुछ नमस्कार करने योग्य हो जाता है। देखो, ब्रह्म भाव में सब पर प्रेम उभरता है। सामने कौन है उसकी ओर ध्यान ही नहीं जाता। ब्रह्म भाव में दृश्य हट जाता है और दिव्यता ही दिखाई पड़ती है। विविधताएँ हट जाती है और एक रूपता वही दिखाई पड़ती है। ब्रह्म भाव में तुच्छ भाव चला जाता है और पूज्य भाव वही प्रकट हो जाता है। दुख, संताप, पीड़ा ये सब मिट जाता है। आनंद ही उभरता है। अहम भाव ही चला जाता है। प्रेम और करुणा वही उतरते हैं। ब्रह्म भाव में जड़ दिखना बंद हो जाता है और सब कुछ चैतन्य ही हो जाता है। पत्थर में भी चैतन्य दिखता है। ब्रह्म भाव में सब कुछ ब्रह्म का ही विस्तार लगता है। सब कुछ परब्रह्म ही लगता है। रस पूर्ण, पूर्ण से पूर्ण, आनंद से परिपूर्ण ही लगता है सब कुछ। उसे भाव कहो या स्थिति, क्या फर्क पड़ता है। तो उस भाव में, उस स्थिति में अगर आपका कोई अपमान करे, गाली दे, कोई आपसे कुछ छीन ले, कोई क्रोध करे, मारे या कुछ भी हो जाए, तो भी वो आपको भीतर से छूता तक नहीं। उसको अपने गले लगाने का मन होता है, क्योंकि ब्रह्म भाव में आपके भीतर वो परब्रह्म का ही प्रेम और करुणा वही बहती है। तो आप सबको मेरा नमस्कार।